हेलो गाइस तो अभी पी काफी काफी काइड़ेट का अभी पीस क्लरीकल 12 का जो रिजल्ट स्टेटस है वो नहीं दिखा पा रहा है इन्वैलिट क्रेडेंशल आ रहा है किस तरह किसे आपको लॉग इन करना है एक बारे में लाइव आपको दिखा दू तो सबसे पहले आपको काफी सारे जो न्यू है नोटिफिकेशन ये स्क्रूल होती वे देखना को मिलेंगे आपको CRP क्लरीकल पर क्लिक करना है यहाँ पर आप देख पाऊगे CRP क्लरीकल तो यहाँ पर हम लोग क्लिक करेंगे यहाँ पर क्लिक करने के बाद common recruitment process for clerical card 12 यहाँ पर आपको क्लिक करना है देन इस तरीके का window open हो जाएगा यहाँ पर आप देख पाऊगे click here to view your result status of online preliminary examination for CRP clerk 12 तो यहाँ पर आप क्लिक करोगे यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप देख पाऊगे यहाँ पर 21st of September से 27th of September तक आपको जो आपका result status यहाँ पर देखेगा marks भी आपको जल्दी ही show करें 26 या 27 तक आपके marks भी यहाँ पर आजाएंगे तो यहाँ पर आपको जो login credential दिया गया है यहाँ पर आपका registration number and यहाँ पर आपका date of birth इंटर करना है और यह जो capture image आपको दीख रहा होगा यहाँ पर आपको यह text जो है वो इंटर कर देना है किसी भी तरीके का space आपको यहाँ पर यूज नहीं करना है तो यहाँ पर हम लोग लोग इन करेंगे candidate का अगर आपका भी login नहीं हो पा रहा है तो नीचे comment box में आप comment करिया आपका registration number and date of birth तो जल्दी आपका result status भी देख के हम बताएंगे तो यहाँ पर सबस्पल आपको आपका registration number या फिर roll number इंटर कर देना ह हम roll number इंटर करेंगे candidate का and then यहाँ पर date of birth इंटर कर देंगे date of birth का जो format है यहाँ पर आप देख पाऊगे किस तरह के चे आपको आपका date of birth इंटर करना है and then आपको simply login बटन पर क्लिक कर दिना है तो आप देख पाऊगे अपने screen पर जो registration number आपको दिखेगा roll number दिखेगा and post यहाँ पर दिखा गया है clerical card आपका नाम सबसे उपर में लिखा जाएगा यहाँ पर आपको एक message यहाँ पर देखना को मिलेगा अगर आपको भी इस तरह की का message आया हुआ है तो इसका मतलब यह होता है कि आप जो है qualify नहीं कर पाए हूँ pre-examination याने mains के लिए आप यहाँ पर shortlisted नहीं किये गए हो scores obtained by you in the online preliminary examination will be available on the authorized IBPS website within seven days तो साथ दिन के अंदर आपका जितना भी score होगा जो तीन आपके subject है उसमें आपको कितने numbers आई होए है वो जल से जल पता चलेगा within seven days याने साथ दिन के अंदर यहाँ पर website पर एक notification अब देखनों मिलेगा जिसमें common recruitment process for clerical card 12 यहाँ पर click करके यह आपको यहाँ पर link मिल जाएगा and इस link पर आपको आपका registration number या फिर roll number इंटर करने के बाद आपको यहाँ पर आपका date of birth या फिर password इंटर करने के बाद आपको यह capture image में कोई भी space नहीं देना है and then login कर देना है तो आपका login जो हो successful हो जाएगा अगर फिर भी नहीं हो पा रहा है तो नीचे comment box में comment करिए जल से जल आपका result आपको पता चल जाएगा thank you very much guys for watching the video please like this video को share करें अपने friend के साथ and channel को जरूर से subscribe करिए thanks for watching guys